Hello guys, welcome back to our channel. तो BA Study पर आपका फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर BA के सभी सब्जेक्ट के syllabus को एक एक करके कंप्लीट करा रहे हैं। ऐसे ही मैं आ चुका हूं आपके लिए BA के फ़र्स्ट Semester के arthshastra का यूनिट वन लेकर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिट वन की और जानेंगे इसके अंदर हमको किसकी बात करनी है, यानी क्या क्या चीजें हमको पढ़नी है। तो बिना किसी देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि बताया, ये न्यू बैच आ रहा है हमारा, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को, जिससे आपका पूरा syllabus यहीं पर कंप्लीट हो सके। ठीक है, BA के फ़र्स्ट Semester के arthshastra का यूनिट वन के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। पहले हम बात करेंगे यूनिट वन के अंदर हमको एक्चुअली में जानना क्या क्या है, किसको पढ़ना है। तो हमको सूक्ष्म arthshastra के सिद्धांत के बारे में बात करनी है हमारे फ़र्स्ट Semester के अंदर। और सबसे अच्छी बात ये होने वाली है, हिंदी में वीडियो होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि हिंदी में कराइए, हिंदी में कराइए, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब हिंदी में भी स्पेसिफिकली वीडियो आएंगी, ठीक है, इंग्लिश की अलग और हिंदी की अलग, जिससे क्या होगा, आप इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश वाली वीडियो देख सकते हैं और हिंदी वाले हिंदी वाली वीडियोस। ठीक है, तो देखिए, हम सूक्ष्म arthshastra के सिद्धांत के बारे में पढ़ने वाले हैं हमारे फ़र्स्ट Semester के अंदर। और हमारा यूनिट वन जो होगा उसमें हम जानेंगे हमारी कमी और विकल्प की समस्या। किसके बारे में? कमी और विकल्प की समस्याओं के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम arthshastra की बात कर रहे हैं तो हमको पता होना चाहिए arthshastra कहां से आया, इसका मतलब क्या होता है, है ना। तो आज की वीडियो में हम थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन लेंगे, ये इंट्रोडक्टरी वीडियो होने वाली है हमारे arthshastra की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमारे जो Economics है, यानी कि arthshastra, इसकी अलग-अलग परिभाषा को अलग-अलग इकोनॉमिस्ट ने समझाया हुआ, तो उन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि हमने तीन इकोनॉमिस्ट लिए हुए हैं, एडम स्मिथ, अल्फ्रेड मार्शल और रॉबिन्स। इन तीनों ने ही अलग-अलग तरीके से इसकी परिभाषा दी गई, तो उसी के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं एडम स्मिथ से कि एडम स्मिथ ने हमको arthshastra के बारे में क्या बताया, क्या होती है arthshastra। देखिए, एडम स्मिथ जब आए 1776 में, जब इन्होंने वेल्थ ऑफ नेशन हमारे को बुक दी, उसी के अंदर इन्होंने इसकी परिभाषा को एक्सप्लेन किया। उससे पहले arthshastra कोई सब्जेक्ट नहीं हुआ करता था, कोई विषय नहीं हुआ करता था। जब ये आए, इन्होंने इसकी परिभाषा को समझाया, उसके बाद से ये एक अलग से विषय बन गया, यानी कि एक अलग से सब्जेक्ट बन गया, सब्जेक्ट के रूप में जाना जाता गया। ठीक है, अब इन्होंने क्या बताया उसी के बारे में बात करते हैं। देखिए, इन्होंने बताया कि संपत्ति का विज्ञान है arthshastra। arthshastra क्या है? संपत्ति का विज्ञान, यानी कि ये जान लीजिए कि संपत्ति किस तरीके से बढ़ाई जाती है, संपत्ति किस तरीके से हमारे काम आती है, संपत्ति के बारे में पूरी डिटेल में स्टडी करना ही हमारा क्या हो जाता है, Economics कहलाता है। ये इन्होंने बताया। इन्होंने साथ ही में ये भी बताया कि हम संपत्ति को किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ इन्होंने ऐसी बातें बताई कुछ कि अगर किसी भी देश की संपत्ति अच्छी है तो उसका पूरे देश का भला हो सकता है, पूरा देश वो खुशहाल रह सकता है। इन्होंने ये भी बताया।
इन्होंने तीन चीजें बताई कि हम तीन तरीके से अपनी संपत्ति को बढ़ा सकते हैं। पहला है हमारा उत्पादन यानी कि प्रोडक्शन। अगर हम किसी भी वस्तु का उत्पादन बढ़ा देंगे तो वो हमारी संपत्ति को बढ़ा देगी, सिंपल सा है। जैसे कि अभी ये मार्कर है, अगर मैं इसका उत्पादन बढ़ा दूंगा, ज्यादा बनाऊंगा इसको, तो ज्यादा लोग क्या इसको खरीदेंगे और मैं ज्यादा बेच पाऊंगा और ज्यादा संपत्ति बन जाएगी। इस तरीके से इन्होंने ये बताया। दूसरा वितरण। अब जैसे कि एक दुकानदार होता है, अगर वो अपने आस पड़ोस में ही अपना सामान को बेचे तो वो कम अर्निंग करेगा, यानी कि उसकी संपत्ति कम होगी। लेकिन यहीं पर वो क्या कर दे, दूर दूर पर अपना आउटलेट खोल दे या फिर अपनी दूसरी दुकान खोल दे या अपना सामान ज्यादा लोगों तक पहुंचा दे, तो वहां पर उसकी संपत्ति बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से इन्होंने उत्पादन और वितरण को समझाया। इसी के साथ अदला बदली, अदला बदली जितना ज्यादा करेंगे हम उतनी संपत्ति ज्यादा होगी। जैसे कि अगर हम ज्यादा सामान को खरीदेंगे और ज्यादा सामान को बेचेंगे तो हमारी संपत्ति बढ़ेगी। जैसे कि आप हैं, आपको नए-नए कपड़े पहनने का शौक है और आप बाजार से नए-नए सामान को खरीदते हैं, यानी कि आप पैसे देते हैं और नया सामान ले लेते हैं, पैसे देते हैं और नया सामान, यानी अदला बदली हो रहा है। तो जितना ज्यादा अदला बदली होगा उतना ज्यादा संपत्ति बढ़ेगी, उसकी भी और आपकी भी। इस तरीके से आप बिजनेस में भी यूज कर सकते हैं। जैसे आपने सामान खरीदा, ट्रेडिंग, यहां से सामान खरीदा उसको दूसरी जगह बेचा, तो जितना ज्यादा एक्सचेंज होगा उतनी ज्यादा संपत्ति बढ़ेगी। इन्होंने तीनों चीजों को अच्छे से समझाया। एडम स्मिथ को फादर ऑफ मॉडर्न Economics भी बोला जाता है, तो ये जरूरी है, ठीक है, तो आप अच्छे से पढ़िएगा। अब बात करते हैं, एडम स्मिथ ने तो बता दिया, सबसे पहले इन्होंने ही समझाया। उसके बाद इन्होंने क्या, अल्फ्रेड मार्शल आए, इन्होंने कुछ अलग तरीके से हमारी परिभाषा दी अर्थशास्त्र की। आइए वो देखते हैं। देखिए, मानव जीवन की, मानव जीवन की वह शाखा जो मानव की आर्थिक गतिविधियों का अध्ययन करती है, जिसमें मानव अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए संसाधनों का प्रयोग करता है। यानी कि इन्होंने बताया कि आप लोग क्या जान लीजिए, इसमें हम मानव व्यवहार को जानते हैं कि मानव किस तरीके से अपनी आर्थिक गतिविधियों को करता है। आर्थिक गतिविधियां वो होती है जिससे हम पैसा कमाने के लिए करते हैं, यानी कि जो भी क्रिया हम कर रहे हैं जिससे हम पैसा कमाते हैं वो सब हमारी आर्थिक गतिविधियां हो जाएंगी। तो इन्होंने ये बताया कि आप ये जान लीजिए, ये इसको समझिए कि किस तरीके से इंसान अपनी जरूरतों को पूरा करता है, यानी कि किस तरीके से अपनी आर्थिक गतिविधियों को करता है और जिससे उससे कुछ संपत्ति कमाता है उसको किस तरीके से इस्तेमाल करता है अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, ठीक है। अब जैसे कि आप कुछ ना कुछ कमाते हैं या नहीं कमाते, अभी तो आप स्टूडेंट हैं, आपके फादर कुछ ना कुछ कमाते हैं, ठीक है, तो कमाते हैं, फिर क्या करते हैं वो उसका यूज करते हैं अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए। जैसे कि आपको बुक्स वगैरह चाहिए या फिर बैग चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो आप उसका इस्तेमाल करके अपनी चीजों को, अपनी जरूरतों को पूरा करते हैं। तो यही समझाया इन्होंने कि आप जानिए कि किस तरीके से लोग अपनी आर्थिक गतिविधियों को करते हैं और फिर उसका इस्तेमाल करते हैं अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए। फिर हमारे इसके बाद आए रोबिन्स। रोबिन्स जी ने यह बताया अर्थशास्त्र मानव व्यवहार का अध्ययन है। क्या है अर्थशास्त्र? क्या करता है? मानव व्यवहार का अध्ययन करता है, यानी कि ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करता है हमारा रॉबिन्स के द्वारा बताया गया, जो सीमित साधनों और वैकल्पिक उपयोगों के बीच संबंधों को देखता है। इन्होंने इन्होंने भी यही बताया कि आप मानव व्यवहार की स्टडी कीजिए, मानव व्यवहार को समझिए, और लेकिन इन्होंने एक चीज और एडिट कर दी इसमें, ये बता दिया कि किस तरीके से वो अपने लिमिटेड रिसोर्स यानी कि सीमित साधनों से अपनी जरूरतों को पूरा करता है। यानी कि अब सीमित साधन से इनका मतलब है आपकी कमाई सीमित होगी, ज्यादा तो बढ़ती नहीं रहती है ना, सीमित ऐसी है। जैसे कि हमारे पास पचास रुपए हैं, पचास रुपए हैं और हमको भूख लग रही है, तो हम क्या करेंगे, हम बाहर जाएंगे और ऐसी चीज देखेंगे जो पचास रुपए के अंदर अंदर आ जाए, जिससे हमारी जरूरत पूरी हो सके। ठीक है, हम मान लेते हैं अगर हमको दो दुकान पे गए जहां पर सब्जी थी, सब्जी रोटी हमको कितने की मिली थी, सेवेंटी की, और फिर एक दे रहा था उसके साइड में पचास रुपए की। हम किधर की तरफ जाएंगे, हम पचास वाले की तरफ जाएंगे क्योंकि हमारे पास पचास ही रुपए। तो इस तरीके से हमने क्या उसका दूसरा विकल्प देखा। यहाँ पर दो विकल्प थे हमारे पास, एक सत्तर वाला, लेकिन हमारे पास इतने पैसे नहीं थे तो हमने इसका दूसरा विकल्प चुना जो कि पचास वाला है ना। इस तरीके से हमने सीमित साधनों से अपनी जरूरतों को पूरा किया। तो इस तरीके से ये बताया। देखो अगर हम इन सभी बातों का निचोड़ देखें तो Economics हमारी वो होती है कि किस तरीके से हम अपने सीमित साधनों या सीमित संसाधनों से अपनी जरूरतों को पूरा करते हैं और अपने विकल्प की सहायता लेते हैं। यानी कि अगर हमारे पास सीमित संसाधन है तो हम देखेंगे पहले क्या-क्या चीजें आ सकती है, हम दूसरे विकल्प को चुनेंगे क्योंकि हमारे पास सीमित संसाधन है और हमारी अनलिमिटेड वांट्स है, यानी हमारी जरूरत है वो असीमित है। हमारी जरूरत तो असीमित होती है, हमको ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, ये भी चाहिए, लेकिन इतना हमारे पास सीमित संसाधन नहीं होता है ना, इतना पैसा नहीं है हमारे पास कि हम सारी जरूरतों को पूरा कर सके। इसलिए हम क्या करते हैं, उसके विकल्प को देखते हैं, यानी कि दूसरे विकल्प अगर उससे मिल जाते हैं तो उनसे हम क्या करते हैं, अपनी जरूरतों को पूरा करते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको पूरी वीडियो अच्छे से समझ आई होगी। अगर जरा भी डाउट लगता है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू सो मच।